मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Asian Games के 29 सितंबर के रिजल्ट्स की। जी हाँ, आज के दिन भारत ने जीते हैं टोटल आठ मेडल्स, जिसमें शामिल रहे दो गोल्ड, चार सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल। और इसी के साथ भारत के अभी तक टोटल मेडल्स हो चुके हैं 33। वहीं अब बात की जाए रिजल्ट्स की, तो वैसे तो जो मेडल्स भारत ने आज सात मेडल्स जो जीते थे उनकी वीडियो हमने ऑलरेडी आपके लिए डाली हुई है। बाकी हम उनका एक ओवरव्यू लेंगे और बाकी जो और इवेंट्स रहे हैं उनके रिजल्ट्स आप सभी के साथ शेयर करने वाले हैं। मेडल इवेंट से ही बात करेंगे, जहां पर शूटिंग के अंदर मेंस 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशंस के टीम इवेंट में भारत ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया with a new world record, जहां पर हमें स्वप्निल, उनके अलावा ऐश्वरी और अखिल का ट्रायो नजर आया। वहीं दूसरी ओर इसी इवेंट के इंडिविजुअल्स के अंदर ऐश्वरी ने जहां सिल्वर मेडल जीता, वहीं स्वप्निल चौथे स्थान पर रहे। अब बढ़ते हैं दूसरे इवेंट की ओर, जो कि रहा women's 10 metre air pistol का टीम इवेंट, जहां पर पलक, ईशा और उनके अलावा दिव्या के ट्रायो ने सिल्वर मेडल जीता और इंडिविजुअल के अंदर भी हमें डबल पोडियम फिनिश देखने को मिली, जहां पर एक तरफ पलक ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है, वहीं दूसरी ओर ईशा सिंह ने सिल्वर मेडल। वहीं अब बात की जाए टेनिस की, तो टेनिस के अंदर मेंस डबल्स के अंदर हमें नजर आई रामकुमार रामनाथन और मैनेनी की जोड़ी, जिन्होंने इस Asian Games को सिल्वर मेडल के साथ फिनिश किया। वहीं दूसरी ओर मिक्स डबल्स के अंदर बोपन्ना और रुतुजो की जोड़ी पहुंच गई है फाइनल्स के अंदर, यानी कि एटलीस्ट एक सिल्वर कंफर्म हो चुका है। सेमीफाइनल्स में उन्होंने ताइपे को हराते हुए फाइनल्स के अंदर एंट्री मारी। वहीं दूसरी ओर अगर स्क्वैश की बात की जाए, जहां पर विमेंस टीम ने ब्रॉन्ज मेडल के साथ इस Asian Games को ख़त्म किया, क्योंकि हांगकांग के खिलाफ उन्हें एक दो से हार का सामना करना पड़ा। वहीं दूसरी ओर मेंस टीम ने मलेशिया को दो ज़ीरो से हराते हुए फाइनल्स के अंदर अपनी जगह बना ली है और अब फाइनल्स में वो गोल्ड मेडल के लिए हमें कम्पीट करते हुए नजर आएंगे अगेंस्ट पाकिस्तान। वहीं अब बढ़ते हैं बैडमिंटन की ओर, जहां पर विमेंस टीम को क्वार्टर फाइनल्स में हार का सामना करना पड़ा थाईलैंड के खिलाफ ज़ीरो तीन से, लेकिन वहीं दूसरी ओर मेंस टीम अपना क्वार्टर फाइनल्स खेलती हुई नजर आई नेपाल के खिलाफ, जहां पे काफ़ी ईजिली इंडियन शटलर्स ने तीन ज़ीरो से जीत दर्ज करते हुए सेमीफाइनल्स में जगह बना ली है और एटलीस्ट एक ब्रॉन्ज मेडल भी कंफर्म कर लिया है। स्विमिंग की बात की जाए, जहां पे काफ़ी सारे इवेंट्स रहे, जिसमें सबसे पहले हम फाइनल्स की ही बात कर लेते हैं, जिसके मेन 200 मीटर बैक स्ट्रोक के अंदर अद्वैत पेज ने फाइनल्स में सेवेंथ पोजीशन पर फिनिश किया with a timing of 2 minutes 02.67 seconds. वहीं दूसरी ओर मेंस 200 मीटर बटरफ्लाई के फाइनल्स में भी साजन प्रकाश सेवेंथ पोजीशन पर रहे और उन्होंने अपनी रेस को फिनिश किया with a timing of 1 minute 57.44 seconds. उनके अलावा कोई भी स्विमर्स फाइनल्स में नहीं जा पाया। हीट्स की बात करते हैं तो विमेंस 50 मीटर बटरफ्लाई में नीना फोर्टीन्थ पोजीशन पर रही, वहीं विमेन 800 मीटर फ्री स्टाइल में वृत्ति फिफ्थ पोजीशन पर।
Men 400 metre free style में आर्यन जहां पर इलेवेंथ पोजीशन पर रहे, वहीं कुशाग्र सेवनटीन्थ और आखिर में women four into hundred metre medley relay के अंदर भारत ने हीट्स में नाइन्थ पोजीशन पर फिनिश किया। टेबल टेनिस की बात करेंगे जहां पे थोड़े मिक्स्ड रिजल्ट्स हमें देखने को मिले। सबसे पहले विमेन सिंगल्स के अंदर मनिका बत्रा पहुंच गई है क्वार्टर फाइनल्स में। जी हाँ, उन्होंने आज थाई प्लेयर को चार दो से हराते हुए हिस्ट्री क्रिएट कर दी है, क्योंकि वो बन गई है first Indian women singles paddler to reach quarter finals of Asian Games. वहीं दूसरी ओर मेंस डबल्स के अंदर शरत और साथिया को हार का सामना करना पड़ा। वो सेकंड सीड चाइनीज पेयर के खिलाफ जीरो तीन से हार गए राउंड ऑफ सिक्सटीन में। वहीं मानव और मानुष को ज़रूर जीत मिली और उन्होंने सिंगापुर को तीन दो से हराते हुए क्वार्टर फाइनल्स के अंदर जगह बना ली है। विमेंस डबल्स के अंदर जहां पर श्रीजा अकुला और दिया को हार का सामना करना पड़ा against Japan by zero three in round of sixteen, वहीं दूसरी ओर अहिका और सुदेता ने जीत हासिल करी। उन्होंने थाई पेयर को तीन जीरो से हराते हुए क्वार्टर फाइनल्स में जगह बना ली है। आखिर में मेंस सिंगल्स के अंदर साथिया और शरद दोनों को हार का सामना करना पड़ा, जहां पे साथिया गणशेखरन चाइनीज प्लेयर के खिलाफ जीरो चार से हार गए। वहीं दूसरी ओर राउंड ऑफ सिक्सटीन में शरद कमल चाइनीज ताइपे प्लेयर के खिलाफ चार तीन से हार कर यहीं से ही बाहर हो गए हैं। बॉक्सिंग के अंदर हमें तीन मुकाबले देखने को मिले। सबसे पहले बात करेंगे 57 केजी विमेंस के राउंड ऑफ 16 की, जहां पर प्रवीण हुड्डा का मुकाबला था चाइनीज बॉक्सर के खिलाफ और उन्होंने इस मुकाबले को पाँच जीरो से जीतते हुए क्वार्टर फाइनल्स में जगह बनाई। वहीं विमेंस 50 केजी के हमें क्वार्टर फाइनल्स देखने को मिले, जहां पर निखत जरीन हमें कम्पीट करती हुई नजर आई जॉर्डन की बॉक्सर के खिलाफ और उन्होंने रेफरी स्टॉपिंग द कंटेस्ट के बेसिस पर सेमीफाइनल्स में अपना स्पॉट बुक कर लिया है और इसी के साथ एटलीस्ट एक ब्रॉन्ज मेडल पक्का हो गया है। और इसी के साथ साथ उन्होंने पेरिस ओलंपिक्स 2024 का कोटा भी सिक्योर कर लिया है। वहीं तीसरा मुकाबला रहा मेंस 80 केजी का, जिसके राउंड ऑफ 16 में लक्ष्य चहर हमें कम्पीट करते हुए नजर आए किर्गिस्तान के बॉक्सर के खिलाफ और उन्हें हार का सामना करना पड़ा और एक चार से वो हार कर यहीं से ही बाहर हो गए हैं। वहीं अब बढ़ते हैं नेक्स्ट इवेंट की ओर, जो कि रहा बास्केटबॉल, जिसके विमेंस टीम ने मंगोलिया को 68-62 से हराते हुए जीत हासिल करी। वहीं दूसरी ओर थ्री इंटू थ्री बास्केटबॉल में मेंस टीम चाइनीज टीम के खिलाफ 15-18 से हार गई। वहीं हैंडबॉल के अंदर विमेंस टीम को चाइनीज टीम से हार का सामना करना पड़ा 30-37 से। एथलेटिक्स की भी आज के दिन से शुरुआत हो गई है, जिसमें सबसे पहले रेस वॉक के अंदर women's 20 kilometre race walk में प्रियंका गोस्वामी ने फिफ्थ पोजीशन पर फिनिश किया। वहीं मेंस 20 किलोमीटर रेस वॉक में जहां विकास फिफ्थ पोजीशन पर रहे, वहीं दूसरी ओर संदीप डिस्क्वालीफाई हो गए। उनके अलावा विमेंस 400 मीटर की हीट्स रही, जहां पर ऐश्वर्या मिश्रा ने अपनी हीट्स में सेकंड पोजीशन पर फिनिश किया with season best timing of 52.73 और इसी के साथ फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर गई है। वहीं दूसरी ओर हिमांशी मलिक चौथे स्थान पर रही और वो फाइनल्स में नहीं जा पाई। मेंस 400 मीटर्स के हीट्स में अनस यहिया अपनी हीट्स में तीसरे रहे और फाइनल्स के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए। वहीं दूसरी ओर मोहम्मद अजमल जो कि अपनी हीट्स में सेकंड रहे with a timing of 45.76 seconds, वो फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। विमेंस हैमर थ्रो के अंदर तानिया चौधरी जहां पर सेवेंथ पोजीशन पर रही with the best attempt of 60.50, वहीं दूसरी ओर रचना कुमारी नाइन्थ पर with the best attempt of 58.13। अब बात की जाए विमेन शॉट पुट की, जहां पर हमें एक और मेडल देखने को मिला और भारत की शॉट पुटर किरण बालियान ने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है with the best effort of 17.36 metres और वहीं दूसरी ओर मनप्रीत कौर पांचवें स्थान पर रही। वही बात की जाए अब साइकिलिंग की, जिसके मेंस केरिन सेमीफाइनल्स के अंदर डेविड बेखम और एसो हमें नजर आए, जिन्होंने डेविड जहां पांचवें स्थान पर, वहीं एसो ने छठे स्थान पर फिनिश किया और फाइनल्स के लिए वो क्वालिफाई नहीं कर पाए। वहीं मेन मेडिसिन फाइनल्स के अंदर इंडिया ने एट्थ पोजीशन पर फिनिश किया है। गोल्फ के राउंड टू आज खत्म हो चुके हैं, जहां पर वुमेन टीम थर्ड पोजीशन पर है with a total score of 134, वहीं दूसरी ओर men's team T six with a total of 205। E sports के अंदर भारत डोटा टू के अंदर पहले किर्गिस्तान, वहीं दूसरी फिलीपींस के खिलाफ हार गया। वहीं हॉकी के अंदर विमेंस टीम हमें कम्पीट करती हुई नजर आई मलेशिया के खिलाफ और इंडियन विमेंस टीम ने अपने मुकाबले में जीत हासिल कर ली है। वहीं ब्रिज की बात की जाए तो ब्रिज के क्वालिफिकेशन राउंड्स खत्म होने के बाद अगर रैंकिंग्स की बात करते हैं तो मेंस टीम दूसरे स्थान पर बनी हुई है, वहीं विमेंस टीम सातवें स्थान पर और मिक्स टीम पांचवें स्थान पर। आखिर में बात कर लेते हैं चेस की, जहां पर मेंस टीम और विमेंस टीम के राउंड वन रहे, जहां पर मेंस टीम ने मंगोलिया को हराया, वहीं दूसरी ओर विमेंस टीम ने फिलीपींस को। तो ये थे आज के दिन के कंप्लीट रिजल्ट्स आप सभी के लिए। अब आखिर में बात कर लेते हैं मेडल टैली की, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे भारत की। तो भारत के अभी तक हो चुके हैं टोटल 33 मेडल्स इंक्लूडिंग 8 गोल्ड्स और इसी के साथ भारत चौथे स्थान पर पहुंच गया है। फोर्थ पोजीशन मेडल टैली के अंदर भारत की है। अब दूसरी और टॉप थ्री की और नज़र डालते हैं तो टॉप थ्री में एज यूजुअल टॉप कर रहा है host China with a total of 200 medals, जिसमें से 105 मेडल्स गोल्ड है। वहीं सेकंड और थर्ड पोजीशन में ज़रूर हमें चेंज देखने को मिला, जहां पर दूसरे स्थान पर पहुंच गया है Japan with a total of 99 medals including 27 golds. वहीं तीसरे स्थान पर खिसक गया है Korea with a total of 102 medals with 26 golds. तो ये थे आप सभी के लिए कंप्लीट रिजल्ट्स और अभी तक की मेडल टैली। बाकी कल एक नया दिन रहेगा, उम्मीद करेंगे कि काफ़ी सारे मेडल्स हमें कल के दिन भी देखने को मिले। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी Asian Games से जुड़ी हर खबर जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.